देखिए आज मेरे हाथ में है Moto G4 Plus यह आपका Fingerprint Scanner के साथ आता है इसका Fingerprint Scanner बहुत ही अच्छा है आज मैं इसके कुछ Amazing Facts के बारे में बताता हूँ जिन में से साथ कुछ आप जानते हो और कुछ का नहीं बता हो पहले मैं इसकी Overall बात करूँ तो इसमें Fingerprint Scanner है 22Gb इसमें Internal Memory है और 3Gb इसमें RAM है कैमरे की बात करें तो इसमें 16 Megapixel का Rear Camera है और 5 Megapixel का इसमें Front Camera है Camera Quality इसकी बहुत ही अच्छी है इसमें 617 Snap Dragon Preciouser है जो के 1.52 GHz Octa-Core है अब देखिए मैं इसके Amazing Fact के बारे मैं बात करता हूँ यह देखिए इसमें मैं अगर दो बार टैप करता हूँ इसको यह देखिए दो बार मैं ने टैप किया इसको इसका Power Button दो बार जल्दी जल्दी मैं दबाया ऐसा Camera On हो गया बंद हो गया दो बारा से अब मैं इसकी बात करूँ देखिए एक जैसे ही मैं इसको दो बार इस तरह से रोटेट करता हूँ इसका Camera On हो गया दो बार अगर मैं रोटेट करता हूँ इसी तरह से तो इसका Front Camera चालो होगी एक बार करेंगे तो Back हो जाएगा दूसरी बार करेंगे तो फ्रेंट हो जाएगा अब देखिए मैं इसके एक फ्यूचर के बारे में और बात करूं आपसे कि यह देखिए इसको अगर मैं ऐसे कर दूबार तो इसकी यह LED जलने लग जाती है इसकी टॉट्च स्टार्ट होती है फ्लैस दुबारा करूं यह कि इसकी बंद हो जाती है तो आपको जरूरी नहीं अंदर जाके क्यान करें ऐसे भी आप कर सकते हो बलागे लिए एक और मैं अमेगे फूचर के इसके बारें बात करूं अगर मैं मैं इसको play some music बोला अब देखिए लॉक है इसलिए बता रहा है लॉक है अब देखिए मेरे बोलते ही इसकी music स्टार्ट हो गए अब देखिए एक फीचर बताता हूं मैं इसको कि देखिए जैसे ही मैं इसको बोला में के कॉल अब यह नाम पूछेगा आपसे जैसे home देखिए अपने आप आगया मेरे पार डूवल से मैं यह पूछेगा किस सिम्स आपको कॉलिंग करनी है इसको मैं लगा दूँ जिससे भी है कि कॉलिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी तो आपको अंदर जाने की जरूद नहीं यहीं से आप इसके कर सकते हैं इसी ट्राइप क कि जाएगा थैंक यू फर वाचिंग